नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपकी Apni Pathshala पर। मैं हूं ankit avasthi, आप हैं मेरे साथ में रियल न्यूज एंड एनालिसिस पर, और हम देश और दुनिया की उन तमाम खबरों का आज के सेशन में जिक्र करेंगे जो आपके competitive exam point of view से बेहद महत्वपूर्ण है। साथियों, साइंस एंड टेक्नोलॉजी की एक बेहतरीन खबर आपको बताने जा रहा हूं। बेहतरीन खबर यह है कि अगर आप सोलर सिस्टम जानते हैं और ये जानते हैं कि अर्थ सोलर सिस्टम में कहां है, सूरज और सूरज के साथ में आप देखते हैं कि साहब किस प्रकार से मरकरी चक्कर लगा रहा है, फिर वीनस चक्कर लगा रहा है, फिर अर्थ चक्कर लगा रही है, फिर मार्स चक्कर लगा रही है, इसके बाद में फिर किस प्रकार से एस्टेरॉइड बेल्ट है, फिर एस्टेरॉइड बेल्ट के बाद में आप जुपिटर देखते हैं, फिर सैटर्न देखते हैं, फिर आप यूरेनस देखते हैं, नेपच्यून देखते हैं। ये जो सोलर सिस्टम के अंदर आप जितने भी प्लैनेट्स देखते हैं जो सूरज के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं, आपने अभी तक जितनी भी प्राप्त जानकारी है उसके अनुसार आपको यह पता है कि भारत की तरफ से अब तक भारत धरती के चारों तरफ जो धरती का सैटेलाइट है, कृत्रिम सैटेलाइट जो है जिसका नाम मून है, उस पर मून पर हमने अपना लैंडर रोवर भेजा हुआ है, हम ये जानते हैं। हम ये जानते हैं कि हमने अर्थ से मार्स के ऊपर भी अपना मिशन भेजा हुआ है, हम ये भी जानते हैं। लेकिन अगर कोई आपको ये बताए, अच्छा इंडिया ने अर्थ से मार्स इसकी तरफ, सूरज की तरफ भी 1.5 मिलियन किलोमीटर, लगभग की 15 लाख किलोमीटर दूरी पर भी हमने अपना आदित्य एल वन मिशन भेजा हुआ है। ये पृथ्वी से भेजे गए मिशंस की जानकारी है। अगर आपको कोई ये जानकारी दे कि पृथ्वी से सूरज की जितनी दूरी है, अच्छा बाय the way पृथ्वी से सूरज की जितनी भी दूरी है उसे याद करने की जरूरत नहीं है, केवल इतना समझ लीजिए उसे एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कहते हैं। पृथ्वी से सूरज की दूरी है ये तो आप सब जानते हैं, रट भी रखे होंगे, लेकिन उसको अगर मैं एक यूनिट में कहूं कि एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कहा गया है उसे, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट यानी एयू, एक एयू इससे इसकी दूरी है, इससे इसकी दूरी को लगभग 150 टाइम्स कर दिया जाए, पृथ्वी से सूरज की दूरी को लगभग एक सौ बासठ गुना कर दिया जाए, तो वो दूरी निकल कर आती है जिसमें सूरज का प्रकाश जहां तक पहुंचता वो दूरी खत्म हो जाती है। आप सोचिए कि आज सूरज की रोशनी अर्थ पर है, मरकरी पर, वीनस पर, ये सभी प्लेनेट सूरज की रोशनी से किसी ना किसी प्रकार से प्रभावित हैं। सूरज दुनिया का एक तारा है, मतलब ब्रह्मांड में एक तारा है। अब आप कहेंगे क्या बातें कर रहे, तारा है, ग्रह है, क्या होता है ये? तारे वो होते हैं, ये ये सब जानकारी आप लोगों को मैं ज्योग्राफी में पढ़ाऊंगा, एनसीईआरटी का जो बैच है ना उसके अंदर हम डिस्कस करेंगे ये सारी जानकारी, फिर भी बेसिक समझ लीजिए। तारे वो होते हैं जो खुद से इग्नाइट होते हैं, और ग्रह वो होते हैं जिन पर किसी की रोशनी पड़ती है तो दिखते हैं। अर्थ एक ग्रह है जो कि सूरज के प्रकाश से उदीयमान है, प्लेनेट है ये, ठीक है। सूरज खुद की रोशनी से चमकता है। दुनिया में यानी ब्रह्मांड में सूरज जैसे बहुत सारे तारे हैं। सूरज जिस तारे में पाया जाता है वो एक गैलेक्सी है, तो बहुत सी गैलेक्सी हमारे ब्रह्मांड में है, लेकिन हमारी दुनिया तो सूरज तक ही रुक जाती है, हम तो इससे आगे ही नहीं सोच पाते। लेकिन इंसान अगर ये सोचने लगे कि सूरज की रोशनी कहीं तो खत्म होती होगी, तो सूरज की रोशनी जहाँ खत्म होती होगी उसे हेलियोपॉज नाम दिया जाता है कि भाई यहाँ से आगे चले जाओ, अर्थ की मतलब सूरज की रोशनी इन सब के पार निकलते चले जाओ, यहाँ पर बोले अब एकदम सूरज दिखना बंद हो गया है, ठीक है। सूरज की रोशनी जहाँ खत्म हुई दैट इज हेलियोपॉज, जिसका प्रभाव खड़ा हो, खत्म होना शुरू हुआ, वहाँ बोशॉक, वहाँ से आगे का जो क्षेत्र है जो किसी दूसरे तारे के साथ का क्षेत्र हो सकता है। आकाश गंगा में जब सूरज एक तारा है तो इस जैसे बहुत से तारे अगर होंगे तो किसी और तारे की दुनिया होगी। उस क्षेत्र में जब आप ट्रेवल करते हैं तो उसे आप इंटरस्टेलर क्षेत्र कहते हैं। क्या कहते हैं? इंटरस्टेलर क्षेत्र कहते हैं। उस इंटरस्टेलर क्षेत्र में अर्थ से भेजा हुआ एक मिशन जिसका नाम है voyager 1, आज खबर उसकी है। तो voyager 1 के बारे में आज आप चर्चा करने वाले हैं कि इंटरस्टेलर क्षेत्र में चल रहा voyager 1 किन्हीं कारणों से खराब हो गया था। नवंबर 2023 से उसके जो मैसेजेस आ रहे थे वो बड़े ही बिगड़े हुए आ रहे थे, उसे फाइनली सही कर दिया गया। आपको अचानक इतनी सारी खबरें मिल रही, क्या बात कर रहे हो, हैं? मतलब इंटरस्टेलर क्षेत्र में भी सैटेलाइट चल गया है। जी हां, ये nasa के द्वारा किया गया कार्य है, उनकी जेट प्रपल्शन लेबोरेटरी के द्वारा किया गया कार्य है। उन्होंने बकायदा अपनी लेबोरेटरी के थ्रू 1977 में 5 सितंबर को voyager 1 नाम का एक मिशन भेजा था, जो कि पूरे सोलर सिस्टम को क्रॉस करके इंटरस्टेलर क्षेत्र में ट्रेवल कर रहा है और वो अभी तक चले ही जा रहा है। कहते हैं कि 2035 तक चलेगा। नाम है उसका voyager 1। साथियों, voyager 1 के कुछ ही समय बाद voyager 2 भी भेजा गया था। voyager 1 बकायदा रास्ते में जितने भी जितने भी ग्रह से मिलता है उनके समाचार भी देता गया है। अरे बकायदा उसने टाइटन ग्रह की जानकारी दी, सैटर्न की जानकारी दी, इसका उपग्रह जो टाइटन था उसकी जानकारी दी। प्लूटो को मिस करके निकला कि बोले प्लूटो नहीं मैं टाइटन की जानकारी देता हूँ, यानी कि इन सबको क्रॉस करता हुआ निकला है वो। सोचो, एक मिशन है, voyager नाम है, जो एस्टेरॉइड बेल्ट को क्रॉस करता है, सैटर्न को क्रॉस करता है, जुपिटर को क्रॉस करता है, नेपच्यून को क्रॉस करता है, यूरेनस को क्रॉस करता है, प्लूटो को क्रॉस करता है, करके इंटरस्टेलर क्षेत्र में चला जाता है और वहाँ के मैसेजेस भेज रहा है। यानी हमने एक दूसरी दुनिया के लिए एक सैटेलाइट छोड़ा हुआ है, nasa ने एक सैटेलाइट छोड़ा हुआ है और उस सैटेलाइट में बहुत सी चीजें रखकर भेजी गई हैं, इंक्लूडिंग इंडिया के भी कुछ संगीत भेजे गए हैं कि अगर तुम्हें कल को कोई रास्ते में रोक ले तो उसे ये डेटा मिले, तो उसको पढ़ने की तरीके कि वो कोई रोके तो तुम्हें चेक करे, उसमें ये जानकारी मिल जाए कि एक कोई ऐसा प्लेनेट भी है जिस पर ये जान, मतलब आप सोचो कि आप किसी कुएं में पड़े हैं और वहां से आपने एक पत्थर उछाला हुआ है बाहर की तरफ कि हाँ भाई किसी को इस पत्थर से बंधा हुआ पत्र अगर मिल जाए तो पढ़ के हमें निकाल लेना। ऐसे हमने सोलर सिस्टम के अंदर अर्थ पर रहते हुए किसी दूसरी दुनिया के लिए एक सैटेलाइट भेजा है जिसका नाम voyager 1 है। और वो इतना ही नहीं साथियों, वो जा तो रहा है, जाते जाते हमें संदेश भी भेज रहा है, प्रॉपर तरीके से हमसे बातचीत कर रहा है। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि आप जब उसको हेलो बोलते हैं तो वो वापस पता है हेलो कितनी देर में बोलता है। यानी जैसे अपन बात करते हैं हेलो, तो सामने वाला जवाब देता है हाँ बोलो, ये तो तुरंत हो गया। <laughs> लेकिन voyager 1 साढ़े बाईस घंटे में एक मैसेज को रिसीव करता है और साढ़े बाईस घंटे में ही रिटर्न करता है। लेकिन यह समझने वाली बात है कि अर्थ से इतना दूर, लगभग एक सौ बासठ एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट दूर, यानी कि सूरज की तुलना में डेढ़ सौ किलो, डेढ़ सौ टाइम्स दूरी पर एक सैटेलाइट सिस्टम चल रहा है और वो अभी भी कनेक्शन में है। तो सोचकर देखो कितना जबरदस्त कम्युनिकेशन सिस्टम विकसित किया होगा नासा वालों के द्वारा। और उस कम्युनिकेशन सिस्टम से बातचीत भी होती है। और इंटरेस्टिंग बात पता है क्या है, voyager 1 के जो मैसेजेस नवंबर 2023 से आ रहे थे इंटरस्टेलर क्षेत्र से जाते जाते, वो थोड़े अलग से समझ में नहीं आ रहे थे इस, इसको नासा को, तो उन्होंने बाकायदा कम्युनिकेशन करके उसको सुधार दिया है। voyager 1 पर चार बेहतरीन सिस्टम लगे हुए हैं, उन चार बेहतरीन सिस्टम में से एक सिस्टम की खराबी को सुधार भी दिया है कि चलो भाई करेक्ट करते हैं इसको, करेक्ट करके इसके मैसेजेस प्राप्त करते हैं। है इंटरेस्टिंग बात। ये हुआ है voyager voyager 1 के थ्रू, ठीक है। तो voyager क्या है ये मैंने आपको बता दिया है। नासा का voyager 1 मिशन जो है वो अब फिर से फंक्शनल हो गया है, इसलिए सुर्खी बन गया है। बाकायदा इसकी तरफ से जो चारों इंस्ट्रूमेंट इस पर लगे हुए हैं अब वो सही से चालू हो गए हैं, इसके मैसेजेस फिर से प्राप्त होने शुरू हो गए। इस बहाने आपने voyager 1 को जान लिया। तो voyager 1 नासा के द्वारा 1977 में भेजा गया था ताकि बाहरी ग्रह और सौरमंडल के बारे में जानकारी प्राप्त की जा सके। पृथ्वी से 15 अरब मील से अधिक दूरी पर यह चल रहा है। लगभग दो दिन की देरी के कारण यह प्रॉपर तरीके से कम्युनिकेट कर पाता है। मतलब आप ऐसे समझिए कि voyager 1 इस समय जो टर्मिनेशन शॉक आता है ना, सूरज की रोशनी का आफ्टर वाला क्षेत्र जहां से इंटरस्टेलर क्षेत्र शुरू होता है, वहां पर चल रहा है और वहां से यह लगातार मैसेज भेज रहा है। यह voyager 1 है साथियों, 1977 के अंदर इसको भेजा गया था। इसका जो ड्राई मास है वो 721 किलोग्राम का है और इसे भेजा गया था और ये प्रॉपर तरीके से मिशन लगातार चल रहा है। 2036 तक चलने की उम्मीद है और ये प्रॉपर तरीके से अपने मिशन को ले जाते हुए 5 सितंबर को शुरू हुआ। धीरे धीरे जब इसने जुपिटर क्रॉस किया उस समय 5 मार्च 1979 का टाइम था। जब सैटर्न क्रॉस किया तो नवंबर 12 1980 का टाइम था और सैटर्न का ही सैटेलाइट जब टाइटन क्रॉस किया तब नवंबर 12 1980 था। इसने उस समय पर टाइटन को भी पास किया, उसके एटमॉस्फेयर की स्टडी की और ये तस्वीरें इसके द्वारा मल्टीपल टाइम भेजी गई हैं। तो इस प्रकार से ये एक सैटेलाइट सिस्टम है voyager 1 के नाम से, जिसको कि नासा के द्वारा भेजा गया था। अंतरिक्ष मंडल के अंदर क्या-क्या करने भेजा गया था वो मैंने आपको बता दिया। नासा से ये जो बातचीत होती है ये डीप स्पेस नेटवर्क के माध्यम से संचार की जानकारी ली जाती है। एक सौ बासठ सात एयू की दूरी पर यह इस समय है, लगभग 24.3 बिलियन किलोमीटर की दूरी पर। अगर माइल्स में बात करूं तो 15.1 माइल की दूरी पर voyager इस समय पर ट्रेवल कर रहा है और इसको ट्रेवल करते हुए हेलियोस्फीयर को यह क्रॉस कर रहा है। जेट प्रपल्शन लेबोरेटरी nasa के द्वारा इसे 1977 में भेजा गया था। एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट के बारे में मैंने आपको बता ही दिया है किस प्रकार से इसे भेजा गया। ठीक है, ये जब पास कर रहा था तो उसकी कुछ आसपास की तस्वीरें हैं जो इसने बकायदा भेजी कि मैं यहां से निकल रहा हूं, अपने मैसेज आप देखते जाइए, और इसने दुनिया भर की जानकारी अपने आप से भेजी थी। ठीक है साहब, nasa ने दिसंबर 2023 में यह बात कही थी कि इसके अंदर कुछ गड़बड़ी आ गई है, कुछ माल फंक्शनिंग हो गई है, आवाज प्रॉपर तरीके से नहीं आ रही है। तो voyager मिशन की प्रबंधन थी सुजैन डॉड, उन्होंने ये जानकारी दी थी कि साहब कुछ गड़बड़ आ रही है, हम उस डेटा को पृथ्वी पर भेज तो रहे हैं, मतलब voyager 1 भेज तो रहा है लेकिन समझ नहीं आ रहा है, तो उसको सुधारने का प्रयास चल रहा है। तो नवंबर 2023 से इसके डेटा को फिर से सुधारने का प्रयास शुरू हुआ और सुधारते सुधारते फाइनली इसे सुधार दिया गया है। और सुधारने के लिए कम्युनिकेशन के माध्यम से ही इसके डेटा को इस तरह से सेट किया गया है कि वो वापस से अपनी भाषा भेजने में कामयाब हो गया है। जिस चिप के अंदर मरम्मत करनी थी उस चिप के अंदर रिप्लेसमेंट कर दिया है, उसका डेटा अब दूसरे कंप्यूटर में सेव होगा ऐसा कमांड दे दिया है और कमांड के चलते उसका जो मैसेज है वो आना शुरू हो गया है। तो ये voyager 1 मिशन है साथियों। अभी तक इंसान के द्वारा धरती से सबसे दूर लगभग 15 बिलियन किलोमीटर की दूरी पर तैरता हुआ ये voyager है, जो कि कई ग्रहों को क्रॉस करते हुए निकल चुका है। ठीक है साथियों, तो उम्मीद है कि आपको ये जो खुशी के जो क्षण दिखाई दे रहे हैं कि जिसका मैसेज अब प्रॉपर तरीके से प्राप्त होगा, ये आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। यहां से ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये अर्थ की तस्वीर है, जब voyager 1 ने अर्थ की तस्वीर अंतरिक्ष से भेजी थी। किस तरह से आप देखें कि सूरज का पानी, मतलब अर्थ के ऊपर जो पानी है ना, वो किस तरह से विंड्स जो है वो पानी किस तरह से बहता है। आप देखिए ये जो ओशन करंट्स हैं इनको आप बहता हुआ देख रहे हैं, ये voyager ने कैप्चर की थी अर्थ की तस्वीर जिसे आप यहां पर देख रहे हैं। ठीक है, बाकी तो मैंने आप बता ही दिया, इसमें और कुछ बताने का नहीं है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बाकी एनसीईआरटी वाले विद्यार्थी फिर से रिमाइंडर ले लें, एप्लीकेशन का लिंक कमेंट बॉक्स में दिया गया है, जाइए और बाकायदा प्रॉपर तरीके से अपने कोर्स को ले लीजिए। फिलहाल के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।